नमस्कार दोस्तों, welcome to Udaan of Success. आज हम speed time and distance का थर्ड पार्ट डिस्कस करेंगे, जिसमें आज हम advanced level के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इससे पहले हम दो पार्ट डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने बेसिक लेवल के क्वेश्चंस देखे। आज हम इसमें बहुत ही advanced level के क्वेश्चन देखेंगे। अगर आपने पिछले पार्ट अभी तक नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वो पार्ट देख सकते हैं, या मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप अवेल कर सकते हैं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel and press the bell icon. देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, एक कार मुंबई से दिल्ली के लिए सुबह आठ बजे चलती है। छः घंटे बाद छः घंटे बाद कार में कुछ खराबी आ जाती है, जिसकी वजह से यह कार अपनी दो बट्टे तीन चाल से आगे बढ़ती है और चालीस मिनट लेट हो जाती है। अगर यह कार 200 किलोमीटर आगे खराब हुई होती तो यह केवल 30 मिनट लेट होती। और तो बताओ कि मुंबई से दिल्ली के बीच की दूरी क्या है। देखो, इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, बहुत ही आसान तरीके से समझेंगे। इसे हम ग्राफ के ग्राफ से समझेंगे, जहां से हमें अच्छे से समझ में आ जाए। देखो, अगर मान लो ये मुंबई और दिल्ली के बीच का रास्ता है, यानी ये मुंबई है और ये दिल्ली है। अब यहाँ से कोई कार चलती है, यहाँ से कोई कार चलती है और बोला गया है कि सुबह आठ बजे चलती है, यानी ये आठ बजे का टाइम है, ये आठ बजे यहाँ से चलती है। अब इसके बाद के छः घंटे बाद इसमें कुछ खराबी आ जाती है। मान लो कि यहाँ तक ये कार चल रही और ये कितनी distance है, मतलब छः घंटे, छः घंटे का टाइम लगा है इसको यहाँ तक पहुँचने में, छः घंटे चल गई। अब इसके बाद बोला है कि कुछ खराबी आ जाती है, जिसकी वजह से ये अपनी स्पीड की दो बट्टे तीन चाल से चलती है। देखो, हमने पिछले पार्ट में, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि स्पीड टाइम की इन्वर्स होती है, यानी कि देखो स्पीड इक्वल टू क्या होता है, वन अपॉन टाइम, है ना।
तो यहाँ से क्या हो जाएगा, अगर मान लो स्पीड कितनी दी है, स्पीड है टू इस टू थ्री, यानी पहले तीन यूनिट पर घंटे की उसकी स्पीड थी, जो बाद में दो यूनिट पर घंटे की स्पीड हो गई। अब इसका टाइम क्या हो जाएगा, इसका इन्वर्स हो जाएगा। जब इन्वर्स हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, three is to one, three is to two, three is to two हो जाएगा। अब देखो आप यहाँ से देखोगे, देखो ये नीचे वाला हमारा टाइम है ये, और ऊपर स्पीड है, लेकिन बोला गया है कि पहले जब तीन के यूनिट से चल रहा था उसको टाइम कितना लगता, दो यूनिट, और अब दो यूनिट की स्पीड से जा रहा है तो टाइम कितना लगेगा, तीन यूनिट। अब टाइम तीन यूनिट लगेगा तो आप यहाँ से देखेंगे कि क्या बोला है, चालीस मिनट लेट हो जाता है। अब चालीस मिनट लेट कब हो रहा है, यानी पहले दो यूनिट उसको टाइम लगता, अब तीन यूनिट टाइम लग रहा है, तो इनका डिफरेंस कितना हो गया बताओ, इनका डिफरेंस एक यूनिट हो जाएगा, बताओ एक यूनिट, यानी एक यूनिट हो जाएगा। और ये एक यूनिट किसके इक्वल है, यही एक यूनिट इक्वल है कितने के, फोर्टी मिनट के। अब एक यूनिट फोर्टी मिनट के इक्वल है तो अब ये बताओ ये दो ओरिजिनल टाइम कितना था, वास्तविक टाइम कितना था, दो यूनिट, तो दो का मल्टीप्लाई कर दोगे फोर्टी में तो हमें कितना मिल जाएगा बताओ, अस्सी मिनट, अस्सी मिनट मिल जाएगा। अब यहाँ से आपने देखा कि यानी कि यहाँ से ये छः घंटे था, यहाँ से डी तक अब टाइम कितना लगेगा, अस्सी मिनट और लगती है उसको। ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा आपका। तो देखो अब यहाँ से हम फिर से देखते हैं, देखो अस्सी मिनट, यहाँ पे अस्सी मिनट लगते, ठीक है, अस्सी मिनट। अब आगे बोला गया है कि अगर यह कार 200 किलोमीटर आगे खराब हुई होती, कि अगर मान लो यह कार जो है वो 200 किलोमीटर और चल लेती, यानी यहाँ तक आ जाती तो 200 किलोमीटर और चल लेती, 200 किलोमीटर और चल जाती, तो, तो क्या होता है कि बोला गया है कि अगर 200 किलोमीटर और चल लेती तो यह सिर्फ 30 मिनट लेट होती। यानी कि फिर से वही कि स्पीड कितना है हमारा दो और टू इस टू थ्री, यही तो, यानी कि अपनी स्पीड जितनी खराब होने के बाद चल रही है उसी की स्पीड से चल रही है, उसी के अकॉर्डिंग ये कंडीशन दी है कि अगर 200 किलोमीटर आगे खराब हुई होती तो 30 मिनट लेट होती, यानी पहले 40 मिनट लेट हो रही थी, अब सिर्फ 30 मिनट लेट होती। तो यानी यहाँ से हमने टाइम क्या निकाला था, थ्री इस टू टू, यानी टाइम का डिफरेंस कितना है, वन यूनिट का। अब ये वन यूनिट का जो डिफरेंस है यही किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा थर्टी मिनट के, यानी तीस मिनट के इक्वल हो जाएगा ये टाइम।
आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। जब एक यूनिट तीस तीस मिनट के है तो ये दो यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी बताओ, दो का मल्टीप्लाई कर देंगे इसमें तो हमें सिक्सटी मिनट यानी एक घंटा मिल जाएगा। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ से हमें ये टाइम कितना मिल जाएगा, ये टाइम मिल जाएगा, यहाँ से ये वाला सिक्सटी मिनट मिलेगा, ये सिक्सटी मिनट मिलेगा। अब आप एक बात ध्यान दो कि यहाँ से ये हमें एट्टी यानी अस्सी मिनट लग रहे थे, लेकिन अब इधर सिक्सटी मिनट है, तो ये वाला डिफरेंस कितना हो जाएगा बताओ, ये वाला डिफरेंस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस मिनट का। बताओ ये पॉइंट क्लियर है आपका। अब बीस मिनट का डिफरेंस हो जाएगा तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ से अगर हमें यहाँ से दिया गया है कि बीस मिनट में, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये बीस मिनट में, बीस मिनट में कितना चल रहा है, दो सौ किलोमीटर, यही तो है। आप यहाँ से देखोगे कि क्या दिख रहा है हमें, दो सौ किलोमीटर कितने में, बीस मिनट में कवर किया इसने। जब बीस मिनट में कवर किया तो क्या हम सिक्सटी मिनट का निकाल सकते हैं? तो यहाँ से निकालेंगे, अगर एक मिनट का निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, अगर एक मिनट का निकालें क्या हो जाएगा, दो सौ अपॉन ट्वेंटी हो जाएगा। अगर सिक्सटी का यानी अगर साठ मिनट का निकालें तो यहीं पे आप अगर मल्टीप्लाई कर दो सिक्सटी का, अगर साठ मिनट का निकालोगे, यहाँ से अगर एक स्टेप और चल लेते हैं, देखो यहाँ से अगर हम सिक्सटी मिनट का निकालें अब, यानी एक घंटे का, एक घंटे का निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, दो सौ अपॉन ट्वेंटी मल्टीप्लाई सिक्सटी यानी साठ। तो इस बीस से इसको क्रॉस कर दोगे कितना, तीन, थ्री टाइम्स, और अब हम मल्टीप्लाई करते हैं दो सौ का तीन सौ में, तो हमें क्या मिल जाएगा, छः सौ। और छः सौ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड हो जाएगी। और क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, देखो हमें स्पीड मिल गई, अब स्पीड मिल गई तो आप एक बात और ध्यान देंगे, तो मुंबई से दिल्ली के बीच की दूरी बताओ। अब आप एक बात ध्यान और देंगे कि वो क्या, कि एम से डी यानी मुंबई से दिल्ली तक का अगर ये टोटल टाइम कितना हो गया बताओ, टाइम कितना हो गया, छः घंटे तो ये हो गए इस पॉइंट तक के। अब इसके बाद के अस्सी मिनट और करोगे तो ये कितना हो जाएगा, सात घंटे बीस मिनट। बताओ हो जाएगा कि नहीं, सात घंटे बीस मिनट हो जाएगा। अगर हम सात घंटे बीस मिनट को सात घंटे बीस मिनट को एक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करें, या ऐसे भी रख सकते हैं आप, क्योंकि बीस मिनट का तो हमने टाइम निकाला था दो सौ, दो सौ किलोमीटर है। तो यहाँ से आप देखोगे कि हमने स्पीड कितनी निकाली, स्पीड निकाली 600 किलोमीटर प्रति घंटा, तो सेवन मल्टीप्लाई 600 ये है, और 20 मिनट का भी ऐड कर दोगे तो 20 मिनट में कितना चल रहा है, 200 किलोमीटर, यही तो चल रहा है। अगर हम यहाँ से निकालें तो कितना हो जाएगा, सात छः बयालीस, बयालीस सौ प्लस दो सौ कर दोगे इसमें, इक्वल टू कितना हो गया, चार हज़ार चार सौ किलोमीटर। Distance हमारी क्या निकल के आ गई, चार हज़ार चार सौ किलोमीटर। आई होप यह पॉइंट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा, यह क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। एक बार फिर से क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि किया क्या, क्या किया था इसमें। देखो इसमें आपने क्या किया कि हमें बताया गया कि एक कार आठ बजे चलती है, ये छः घंटे बाद ख़राब हो जाती है, यानी कि यहाँ पर ये कितना छः घंटे बाद ख़राब होती है। इसके बाद में बोला गया तो यह चालीस मिनट लेट होती, अगर कितना छः घंटे बाद ख़राब हुई होती तो कितना चालीस मिनट लेट हुई होती। लेकिन एक कंडीशन और दे दिया आगे चल के, वो ये बोल दिया गया कि अगर दो सौ किलोमीटर और आगे चल लेती, दो सौ किलोमीटर आगे जाके ख़राब होती है तो कितना सिर्फ तीस मिनट लेट होती। तो यहाँ से हमने क्या किया कि स्पीड और टाइम का रेशियो हमने निकाल लिया, जहाँ से हमने टाइम को निकाल लिया कि कितना एक्चुअल टाइम यानी वास्तविक टाइम कितना लगेगा, तो ये निकाल लिया हमने और उसके अकॉर्डिंग फिर हमने स्पीड निकाल ली। ठीक है, आई होप यह क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि एक व्यक्ति अपने घर से ऑफिस के लिए किसी निश्चित चाल से चलता है और एक घंटे बाद उसका एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके बाद वह एक घंटा आराम करता है। आप इस पॉइंट को और नोट कर लें कि एक घंटा आराम करता है, वो चल नहीं रहा उस टाइम पे, और फिर अपनी पाँच बट्टी छः चाल से चलना शुरू करता है और एक घंटा छत्तीस मिनट लेट हो जाता है। अगर दुर्घटना पचास किलोमीटर आगे हुई होती तो वह सिर्फ एक घंटा बीस मिनट ही लेट हो पाता। तो घर से ऑफिस के बीच की दूरी बताओ। अब देखो यहाँ से आप देखोगे कि अभी की तरह से ही इसको देखें तो क्या करोगे। अगर मान लो ये उसका घर है, यानी हाउस लिख लेते, एच लिख लेते हैं और ऑफिस को ओ लिख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ से आप देखोगे तो ये क्या हो जाएगा, ये बोला गया है कि अपनी निश्चित चाल से चल रहा है। एक घंटे बाद अगर मान लो यहाँ तक वो चल लिया, एक घंटा, एक घंटा चल लिया। अब एक घंटे के बाद क्या होता है कि उसका एक्सीडेंट हो जाता है और एक घंटा आराम करता है। अब आप एक बात ध्यान रखोगे कि यहाँ पर जो लेट हो रहा है ना, ये लेट हो रहा है कितना, थर्ट एक घंटा छत्तीस मिनट। इसमें से एक घंटा तो सिर्फ उसने आराम किया था, तो लेट स्पीड की वजह से कितना हो रहा है, छत्तीस मिनट। ये बात आपको ध्यान देनी होगी। यानी फिर से दोहरा दूं कि एक घंटा वो आराम करता है, जब एक घंटा आराम करता है तब लेट कितना हो रहा है कि एक घंटा छत्तीस मिनट लेट हो रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक घंटा तो उसने आराम किया था और लेट स्पीड की वजह से कितना होगा, छत्तीस मिनट। तो अब आप देखेंगे कि यहाँ पे क्या बोला गया है कि वह अपनी पाँच बट्टे छः चाल से चलता है। तो यानी कि अब हमारी यहाँ पे स्पीड कितनी है, स्पीड की बात करें तो स्पीड है हमारी पाँच बट्टे छः, यानी फाइव इस टू सिक्स ये स्पीड है। तो टाइम क्या हो जाएगा, टाइम इसका इन्वर्स हो जाएगा, यानी six is to five, six is to five हो जाएगा। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि देखो ये वास्तविक स्पीड थी छः यूनिट प्रति घंटे की और ये उसके एक्सीडेंट होने के बाद की है पाँच यूनिट प्रति घंटे। अब इसका टाइम इन्वर्स हो गया तो मतलब वास्तविक टाइम कितना हो गया, पाँच यूनिट का। वास्तविक टाइम कितना हो गया, पाँच यूनिट, और जो बाद में टाइम लगा वो कितना हो गया एक्सीडेंट के बाद का, छः यूनिट का। अगर हम यहाँ पर देखें इन दोनों यूनिट का डिफरेंस कितना मिलेगा हमें, एक, एक डिफरेंस मिलेगा। और यहाँ से, और ये एक यूनिट कितने के इक्वल हो जाएगा, थर्टी सिक्स के, यानी थर्टी सिक्स। कितना लेट हो रहा है, थर्टी सिक्स मिनट, क्योंकि एक घंटा तो उसने सिर्फ आराम किया है। अब ये पॉइंट फिर से नोट कर लें, तो यहाँ थर्टी सिक्स मिनट वो लेट हो रहा है। अगर एक यूनिट की वैल्यू हमारी थर्टी सिक्स मिनट है, एक यूनिट की वैल्यू थर्टी सिक्स है, तो फाइव की कितनी हो जाएगी, वन एटी। फाइव की कितनी हो जाएगी, वन एटी। वन एटी का मतलब क्या हो गया, तीन घंटे, तीन घंटे हो गए। तो यानी कि यहाँ से उसको कितना टाइम और लगता, तीन घंटे का, तीन घंटे का टाइम और लगता है इसको।
तो क्या होता है यहाँ से अगर आप देखें कि बोला गया कि अगर दुर्घटना 50 किलोमीटर आगे हुई होती, अगर मान लो यहाँ पर कोई एक पॉइंट है आगे, अगर वो 50 किलोमीटर और चल लेता तो यहाँ पर पहुँच जाता, इस पॉइंट पर पहुँच जाता 50 किलोमीटर और चलने पर, ठीक है। तो क्या होता, तो वह सिर्फ 20 मिनट लेट होता। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर हमने ये टाइम का डिफरेंस कितना निकाला, एक यूनिट का, और वो एक यूनिट यहाँ पे पहले किसके इक्वल थी, 36 के, अब ये यूनिट कितने के इक्वल हो गई, 20 मिनट के, क्योंकि एक घंटा 20 मिनट लेट हो रहा है और इसमें से एक घंटा तो सिर्फ उसने आराम किया था, तो स्पीड की वजह से कितना लेट हो रहा है, 20 मिनट। अब 20 मिनट लेट हो रहा है तो यानी अब आप देखेंगे यहाँ से क्या कि 20 मिनट, एक यूनिट की वैल्यू हमारी 20 मिनट है, तो 5 यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 100, यानी एक घंटा 40 मिनट, यही तो हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर ये स्पीड, अगर इसकी बात करें, यहाँ पर टाइम इसको देखो, यहाँ से क्या होता है, ये टाइम इधर कितना लगता है इसको, 100 मिनट और लगते, तो 100 मिनट का मतलब कितना हो गया, एक घंटा 40 मिनट, यानी एक घंटा 40 मिनट और लगते इसको, ठीक है, एक घंटा 40 मिनट और लगते इसको। अभी अब यहाँ से आप देखेंगे कि ये 3 घंटे थे और यहाँ पर ये कितना है, एक घंटा 40 मिनट। तो इसका अगर हम डिफरेंस निकालें तो हमें कितना मिल जाएगा, एक घंटा 20 मिनट, यानी ये वाला टाइम जो 50 किलोमीटर का टाइम है ये एक घंटा 20 मिनट में इसने चला होगा। ये पॉइंट आपको क्लियर है, बताओ। यानी यहाँ से क्या हो गया, इसकी बात करें 50 किलोमीटर तो एक घंटा 20 मिनट में चला। अगर हम इसकी स्पीड निकालें तो एक घंटा 20 मिनट का मतलब क्या हो गया, 80 मिनट, 80 मिनट हो गया। तो यानी यहाँ से हमारा क्या हो गया, ये 50 किलोमीटर, अगर स्पीड हम निकालें तो क्या हो जाएगा, 50 किलोमीटर जो चल रहा है वो 80 मिनट में, ठीक है, 80 मिनट में। तो अब देखो 80 मिनट है तो इसको अगर घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो 60 भी लिखेंगे इसके अपॉन में, तो ये 60 ऊपर चला जाएगा तो हमें क्या मिल जाएगा, यानी अभी हमने पिछले क्वेश्चन में सिंपल तरीके से किया था कि 80 मिनट की वैल्यू कितनी है, फिफ्टी, तो वन यूनिट वन मिनट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फिफ्टी अपॉन एटी, और सिक्सटी की निकालेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा, यानी मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी फिफ्टी इंटू सिक्सटी कर देंगे और यहाँ से अपॉन एटी। आई होप यहाँ तक आपका पॉइंट क्लियर हो गया होगा। जब यहाँ से क्लियर हो गया तो इससे जीरो से जीरो क्रॉस कर दोगे और टू से ये थ्री टाइम्स और ये फोर टाइम्स, ठीक है। अब दो से फिर से काट दो, दो से दो बार टू फोर कट जाएगा और ये ट्वेंटी फाइव, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो अब देखेंगे कि सेवेंटी फाइव अपॉन टू ये क्या आ गया, speed, speed आ गई। अब दो पिचहत्तर बट्टे दो यानी साढ़े सैंतीस घंटे अगर बात करें, thirty seven point five kilometre kilometre प्रति घंटा, ये speed आ गई। अब यहाँ से आप देखें तो पूछा क्या गया है, क्वेश्चन में पूछा गया है कि तो घर से ऑफिस के बीच की दूरी बताओ। अब आप इधर देखो कि पहले एक घंटे बाद एक घंटे बाद उसका एक्सीडेंट हुआ था और उसके बाद एक्चुअल टाइम उसको कितना और लगना था, तीन घंटे का, तो ये टोटल टाइम कितना हो जाता, चार घंटे का। बताओ चार घंटे का टाइम हो जाता। अब उसकी speed कितनी है, अब इधर देखें कि उसकी speed कितनी है, seventy five seventy five upon two, तो यानी seventy five upon two speed है उसकी, और वो चार घंटे में कितना चलेगा। Distance क्या होता है, distance इक्वल टू होता है speed इंटू Time, यही तो होता है। Distance इक्वल टू क्या होता है, Speed इंटू Time. तो speed हमारी कितनी है, पिचहत्तर बट्टे दो किलोमीटर प्रति घंटा, और टाइम कितना है, चार घंटे। अब हमने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो टू से फोर को क्रॉस करेंगे तो ये टू टाइम्स हो जाएगा और ये कितना मिलेगा हमें, वन फिफ्टी, यानी एक सौ पचास किलोमीटर, और यही Distance हो जाएगी इस क्वेश्चन का आंसर। आई होप यह पॉइंट आपको बहुत अच्छे से, यानी ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। आप कुछ वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं, समझ सकते हैं। एक बार में समझ ना आई वीडियो को दोबारा से देखिए, मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा और इस तरह के क्वेश्चन कभी गलत नहीं करोगे। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक ही जगह से 28 मिनट के अंतराल पर, एक ही जगह से 28 मिनट के अंतराल पर दो गोलियां दागी गईं। अब इसमें बोला गया तो उसी जगह से उसी जगह की ओर आ रही बस में बैठे एक व्यक्ति को दूसरी गोली की आवाज़ पहली गोली से 26 मिनट बाद सुनाई देती है। तो और एक पॉइंट और याद रखें कि इसमें बोला गया है कि यदि हवा की गति यानी माध्यम में जो हवा की गति है वो 325 मीटर प्रति सेकंड हो तो बस की चाल बताओ। कोई बात नहीं, इस तरह के क्वेश्चन से आपको घबराना नहीं है, इसे बहुत ही आसान तरीके से समझेंगे, ग्राफ से ही समझेंगे, ग्राफ से अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ से देखो, अगर मान लो यहाँ से कोई बुलेट चल रही है यानी गोली चली है, ये गोली चलेगी यहाँ से। अब यहाँ पर कोई बस है, कोई व्यक्ति है, ठीक है, बस में बैठा कोई व्यक्ति है, वो आ रहा है, इसको पहली गोली चल गई। अगर मान लो सपोज कर लो कि यहाँ पर दस बज रहे थे, दस बज रहे थे, पहली गोली चली तब, ठीक है, तो अगली गोली कब चलेगी? दस बज के अट्ठाईस मिनट पे, बताओ, दस बज के अट्ठाईस मिनट पे, दस बज के अट्ठाईस मिनट पर सुनाई देगी, वो चलेगी। तो अब देखो पहली गोली चली, यहाँ पर इस व्यक्ति को सुनाई दी, बस में बैठे व्यक्ति को सुनाई दी, ठीक है। लेकिन अब देखो ये व्यक्ति यहाँ से चल रहा है, ये बस आगे चल रही है, अगर मान लो यहाँ पर आ गया, ठीक है, इस पॉइंट पर आ गया और दूसरी गोली चलती है 28 मिनट बाद, इन दोनों का डिफरेंस कितना है? 28 मिनट का। ये पॉइंट आप फिर से ध्यान रख लें, 28 मिनट का अंतर है। तो दूसरी गोली चलती है तो वो यहाँ पर इसको मीट करती है कि कब सुनाई देती है? 26 मिनट बाद, 26 मिनट बाद सुनाई दे रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब तो यही हुआ ना कि ये व्यक्ति जो है, ये बस यहाँ पे है, ये आप बस चलिए कितना, दो मिनट, दो मिनट चल पाई है, और गोली कितने में आ, गोली 26 मिनट बाद सुनाई देगी, तो यानी दो मिनट में स्पीड इसने कवर कर ली। इसका मतलब क्या हुआ कि व्यक्ति यहां से देखेंगे कि गोली ने कितना दो मिनट में जितनी डिस्टेंस कवर की उस बस ने 26 मिनट में कवर करेगा, टाइम लग रहा है। यही तो मतलब हुआ, यानी 26 मिनट, 28 मिनट था टोटल, ठीक है, 28 मिनट का अंतराल था गोली में। अब आपने देखा क्या यहाँ पे कि 26 मिनट बाद सुनाई दे गई, यानी सुनाई कितने देर बाद जा, दी जानी चाहिए थी? 28 मिनट, 28 मिनट का अंतर था, लेकिन कितने मिनट बाद? 26 मिनट बाद सुनाई दी, यानी दो मिनट, दो मिनट का टाइम लगा, दो मिनट में आ गया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इनका अगर हम रेशियो देखें किसका, बस का और हवा का, अगर हम यहाँ से बस और एयर, यानी बस है यहाँ पे और ये हवा। अगर हम इनके टाइम की बात करें, बस का अनुपात हवा से है, यानी अगर हम यहाँ पे टाइम की बात करें तो बस को कितना टाइम लग रहा है, दो मिनट, और हवा को कितना लग रहा है, सॉरी इसमें उल्टा लिख गए, बस को टाइम कितना लग रहा है छब्बीस मिनट, और हवा को उतना distance कवर करने में कितना टाइम लगेगा, दो मिनट। यानी इनका टाइम का रेशियो क्या हो गया, छब्बीस इस टू टू, छब्बीस इस टू टू हो गया। अब ये टाइम का रेशियो हो गया, अगर टू से वन हो जाएगा और ये थर्टीन, यानी हमें क्या रेशियो मिला, थर्टीन इस टू वन। अगर हम speed की बात करें तो क्या हो जाएगा, इसका इन्वर्स हो जाएगा वन इस टू थर्टीन, यानी एक अनुपात तेरह ये हो जाएगा। तो यहाँ से आपको एक बात ध्यान देनी होगी कि हमें हवा की गति दी गई है कि तीन सौ पच्चीस मीटर प्रति सेकंड, और लेकिन हमने इस क्वेश्चन में क्या देखा कि थर्टीन यूनिट प्रति सेकंड का आ रहा है speed. तो यहाँ से क्या करोगे, ये तेरह यूनिट जो है वो किसके इक्वल हो जाएंगे, छब्बीस के, है ना, तीन सौ सॉरी छब्बीस, यानी कि यहाँ से कितना है ये तीन सौ पच्चीस, तीन सौ पच्चीस यूनिट के आ, मीटर के इक्वल हो जाएंगे। यहाँ यहाँ से हम कह सकते हैं कि ये तेरह यूनिट जो है वो किसके इक्वल हो जाएंगे, तीन सौ पच्चीस के, तीन सौ पच्चीस के हो जाएंगे। तो यहाँ से वन यूनिट की वैल्यू निकालें तो थर्टीन से डिवाइड कर देंगे इसको, तो कितना हो जाएगा, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स और कितना बचा सिक्स, थर्टीन फाइव जा, यानी ट्वेंटी फाइव मीटर प्रति सेकेंड ये speed आई। और पूछा क्या गया है हमें कि बस की चाल बताओ, तो बस की चाल के लिए हम देखेंगे कि इसका speed कितना है, वन यूनिट, वन यूनिट प्रति सेकंड। तो यानी बस की चाल क्या हो जाएगी यहाँ से वन यूनिट प्रति सेकंड, और यही इस क्वेश्चन का यानी कि पच्चीस मीटर प्रति सेकंड, यहाँ से पच्चीस मीटर प्रति सेकंड का हो जाएगा, और यही इस क्वेश्चन का आंसर है। I hope session आपको पसंद आया होगा। मैंने कोशिश की कि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से सिंपल लैंग्वेज में आपको एक्सप्लेन कर सकूं, और जो आपको पसंद भी आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा।